Good morning dear students. So today we will start with a new topic, a new unit, unit number 1, that is moment of inertia. Okay? ये यूनिट में हम कौन से कौन से टॉपिक्स देखने वाले हैं अब हम देखेंगे। पहले मैंने सेकेंड यूनिट पढ़ाया था और अब मैं फर्स्ट यूनिट पढ़ा रही हूँ, that is moment of inertia. तो ये जो यूनिट है इसमें कौन कौन से सब टॉपिक्स है, इसमें हम कौ-, ये जो अभी सेशन है इसमें हम क्या देखेंगे, डेफिनेशंस देखेंगे, रेडियस ऑफ गायरेशन देखेंगे, सेक्शन मॉड्यूलस क्या होता है हम वो देखेंगे, parallel and perpendicular axis theorem, moment of inertia of general plane. Okay, ये सारे टॉपिक्स हैं जो हम अभी कवर करेंगे ये वीडियो में। Okay, so we will start with our topic. Now we will see what is moment of inertia. Moment of inertia होता क्या है? मोमेंट हमने पहले भी पढ़ा है मैकेनिक्स में। मोमेंट वाज व्हाट, कहीं ना कहीं रोटेशन। मोमेंट मतलब रोटेशन, जैसे कि हमारा साइकिल का चक्का है वो रोटेट होता है, वो रोटेट होता है मतलब उसमें मूवमेंट हो रही है, है कि नहीं। और हम पहले फोर्स मतलब मोमेंट निकालना रहता था मैकेनिक्स में तो हम कैसे निकाल लेते थे, एक पॉइंट पे ज़ीरो ले लेते थे कि समेशन ऑफ, अ, ए पॉइंट पे ज़ीरो हो गया तो क्या आ जाता था, force into distance. Force into distance करते थे तो हमको मोमेंट मिल जाता था। अब यहाँ पे क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। मोमेंट तो क्या है, कहीं ना कहीं सर्कुलेट, सर्कुलर मोशन है, मतलब कोई ना कोई चीज़ जो सर्कुलेट हो रही है, जो गो-, गोल घूम, घूम रही है। पर इनर्शिया क्या है, inertia is nothing but the resistance that is offered. कोई भी चीज़ को जब रेजिस्टेंस लग रहा है, मतलब मोमेंट बॉडी घूमना, घूम रही है, उसको जो रेजिस्टेंस लग रहा है उसको बोलते हैं इनर्शिया। और ये दोनों को मिला के हम क्या बोलेंगे, दोनों को मिला के हम बोल सकते हैं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया। मतलब कहीं ना कहीं इसका डेफिनेशन ये हो जाएगा, the resistance offered to the bending और rotation is known as moment of inertia. ठीक है, जो रेजिस्टेंस ऑफर होता है बेंडिंग को और रोटेशन को, उसको बोलते हैं moment of inertia. Why moment of inertia is important? हमारे लिए, हम सिविल इंजीनियर्स के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्यों इम्पोर्टेंट है? हमने पहले भी पढ़ा है, हमारा जैसे स्ट्रक्चर है, ठीक है, हमारे स्ट्रक्चर पे लोड एक्ट करता है, एक्ट करता है, लोड एक्ट करता है, मोमेंट एक्ट करती है, करती है। ये मोमेंट को रेजिस्ट कर, कैसे करना है ये हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताएगा, इसीलिए हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ना बहुत ज़रूरी है। Okay, many questions arises from this topic. बहुत सारे टॉपिक्स, ये, ये टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चंस बच्चों को अराइज होते हैं, भैया है क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया, है क्या, कौन सा लोड है, क्या लोड है, वो अब हम देखेंगे। In civil engineering moment of inertia deals with the forces act on the body and due to it moment of the body, its behaviour and many more. मतलब मोमेंट बॉडी पे एक्ट करती है, इसको रेजिस्ट करने के लिए बॉडी क्या अपना देती है, कैसे करती है बॉडीज़ को रेजिस्ट, वो सब अब हम देखेंगे। हमारा पहले से ही हम आपको एक चीज़ रिलेट कर रहे होंगे आप कि हम क्या देख रहे हैं। हम हमारा जो मॉस है, मैकेनिक्स ऑफ स्ट्रक्चर है, हमने सेकेंड यूनिट देखा, अब हम फर्स्ट यूनिट देख रहे हैं, तो हमारा कहीं ना कहीं लर्निंग आउटकम क्या चल रहा है कि भैया बाहर के जो लोडिंग आ रही है उससे हम हमारे स्ट्रक्चर को कैसे बचाया जाए, इसलिए हम हमारे स्ट्रक्चर में सब खूबियाँ ढूंढ रहे हैं, ला रहे हैं कि उससे हम बचे, है कि नहीं। इसके पहले हमने देखा था जब टेंसाइल फोर्स लग रही थी, कॉम्प्रेसिव फोर्स लग रही थी, तब डिफॉर्मेशन कैसे हो रहा था, और ये डिफॉर्मेशन को रेजिस्ट करने के लिए हमारी मटेरियल, हमारा जो बॉडी था वो कैसा ऑफर कर रहा था रेजिस्टेंस, हमने वो पढ़ा। मतलब कहीं ना कहीं मेन हमको क्या पढ़ना है, बॉडी का रिस्पॉन्स। हमको लोडिंग से मतलब नहीं है, लोडिंग तो आने ही वाली है, पर वो लोडिंग के कारण हमारे बॉडी पर, हमारे मटेरियल पे क्या रिस्पॉन्स बॉडी देने वाली है, हमको वो स्टडी करना है। We have to study the response of material under different loading conditions. अलग अलग लोडिंग आएंगी, अलग अलग मोमेंट उस पर अप्लाई होंगे, उस पर हमारी बॉडी कैसा रिएक्ट करती है वो हमको पढ़ना है, ठीक है। Let's go into the topic. Now we will see what is the outcome, learning outcome क्या है। Learning outcomes achieved during this session. Articulate practical applications of moment of inertia of symmetrical and unsymmetrical structural sections. Symmetrical अभी हम I section देखेंगे, T sections देखेंगे, उसमें उसका moment of inertia कैसे निकालना है, सेंट्रोइड कैसे निकालना है, वो सब हम आगे के सेशंस में देखेंगे, ठीक है। Compute moment of inertia, polar moment of inertia, section और सेक्शन मॉडुलस ऑफ सेक्शन, ये सब हम देखेंगे, ठीक है। Now we will define moment of inertia. तो क्या होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, कैसे निकलता है? भैया डेफिनेशन तो हम बोल देंगे, हमने इजी लैंग्वेज में तो बोल दिया, बट क्या इजी लैंग्वेज हर जगह चलती है क्या? नहीं, कहीं कहीं हमको टेक्निकल टर्म्स यूज़ करने पड़ते हैं। तो अब हम देखेंगे कि इसको टेक्निकली कैसे डिफाइन करेंगे। Moment of inertia is defined as the product of the product of area of section and the square of the distance between the reference axis and the centroid of the section. ये हो गया हमारा technical definition and it is denoted by I. मतलब कहीं ना कहीं मोमेंट ऑफ इनर्शिया जब हमको निकालना रहेगा तो what is moment of inertia, it is nothing but उसको एम आई या आई से डिनोट कर सकते हैं। मतलब moment of inertia will be equal to what, the product of area of section.
and the square of the distance between them. मतलब A area of section, product यानी मल्टीप्लिकेशन, कौन से दो चीज़ का मल्टीप्लिकेशन बोला है यहाँ पे? एरिया ऑफ सेक्शन। जो भी हम सेक्शन इंक्लूड करेंगे, या तो वो आई रहेगा या तो वो टी रहेगा, उसका एरिया इनटू क्या, और इनटू क्या बोला है? The square of the distance between the axis and reference point. जो रेफरेंस लाइन, जो रेफरेंस एक्सिस है, उतना जो डिस्टेंस आएगा वो उसका स्क्वायर लेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा? मोमेंट ऑफ इनर्शिया। मतलब कहीं ना कहीं अगर हमने वो डिस्टेंस को एच अज्यूम कर लिया, एरिया को ए बोल दिया, तो क्या बोल सकते हैं कि moment of inertia M I will be equals to A into what? H square. ये मिल गया हमको फॉर्मूला क्या कैलकुलेट करने के लिए? मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करने के लिए। ठीक है, अभी डायग्राम से हम समझेंगे इनर्शिया क्या दिख रहा है। अब समझो जैसे एक एरिया है, सर्कल एक एरिया है, एम क्या है उसकी? मास है। मास मतलब वेट अलग है, मास अलग है। ठीक है, वेट हम कैसे निकालते हैं? Mass into the gravitational force, और, अ, मास क्या हो गया? सिंगल, सिंगल यूनिट है वो। तो एक मास हमको दिया है। सिविल इंजीनियरिंग में हम यूजुअली मास के जगह पर एरिया यूज़ करते हैं, हम यहाँ पर मास यूज़ नहीं करते, नहीं, हम एरिया यूज़ करते हैं। कोई भी चीज़ का, जैसे सर्कल हो गया, रेक्टेंगल हो गया, हम उसकी एरिया निकालते, we don't find mass. Okay, ये हमको डायग्राम से समझ में आ रहा है। मैंने बताया था आपको, मतलब moment of inertia will be what? A मतलब area of the section into H square. ये डिटेल्ड है, बट इससे भी डिटेल्ड इंटरेक्टिव क्लास में होगा, इससे भी detailed with, um, examples and all. Okay, unit, what is unit? Moment of inertia का यूनिट क्या है? M M to the power 4, या तो सेंटीमीटर टू द पावर 4 और metre to the power 4। Horizontal axis, horizontal axis मतलब क्या होगा? जो सोई हुई एक्सिस है, जो सोई है, ठीक है, उसको एक्स एक्स एक्सिस बोलेंगे। और वाई वाई जो रहती है वो क्या है? वर्टिकल, जो खड़ी रहती है उसको वर्टिकल एक्सिस बोलेंगे, मतलब आई वाई वाई। अब यहाँ पर आई एक्स एक्स और आई वाई वाई क्या डिनोट कर रहा है? आई मतलब moment of inertia, moment of inertia around X S, X X axis and moment of inertia about Y Y axis. Now the next term that we will see is radius of gyration. Now what is this? This is a new topic. What is radius of gyration? Definition. It is the distance between the axis of rotation and the center of gravity of any rotating objects. ये क्या है? It is a distance. ये एक डिस्टेंस है, एक दूरी है। किन के बीच की, किन के बीच की दूरी है ये, किन के बीच का डिस्टेंस है ये? The axis of rotation.
Axis of rotation. Axis मतलब कहीं ना कहीं एक इमेजिनरी लाइन है, ये हम सिर्फ अज्यूम करते हैं, ये असली में नहीं दिखती, ये हम इमेजिन करते कि भैया ऐसी एक लाइन है और उसके अराउंड में कोई चीज़ घूम रही है, सर्कुलेट हो रही है। एक इमेजिनरी लाइन है, उसके सेंटर से कोई भी चीज़ ऐसे सर्कुलेट हो रही है। तो ये किसके बीच का डिस्टेंस है? वो इमेजिनरी लाइन जिसके अराउंड घूम रहा है and the centre of gravity of any rotating object और सेंटर ऑफ ग्रेविटी। अब हमें डायग्राम से दिख रहा है, अब हमको क्या दिख रहा है? टेबल फैन दिख रहा है, ठीक है। एक्सिस ऑफ रोटेशन दिख रहा है, कहीं ना कहीं जो उसका फैन का गोल है एकदम सेंटर में एक लाइन दिख रही है जिसके अराउंड हम अज्यूम कर रहे हैं कि वो ऐसा गोल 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 घूम रहा है। हमारा फैन गोल गोल घूमता है, उसके अराउंड में वो घूम रहा है, हम ये मान रहे हैं। और नीचे एक लाइन हम क्या बोल रहे हैं? जी, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, मतलब एक ऐसा पॉइंट जहाँ पर हम ये मानेंगे कि पूरी एरिया उसकी वहाँ पर लाई करेंगी, उसको हम बोल देंगे सेंटर ऑफ ग्रेविटी। तो ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसको क्या बोलते हैं? Radius of gyration, and that is denoted by letter K. Radius of gyration, ये स्टैंडर्ड जो रहते हैं ना कांस्टेंट, इनका पता रहना बहुत ज़रूरी है कि के का है, के किसको बोला है? रेडियस ऑफ गायरेशन को यहाँ पर के बोला है, ठीक है। अब उसका फॉर्मूला हमको दिया है, क्या है? Under root of moment of inertia divided by the mass, मतलब I divided by M. I will be equals to what? A K square. हमको पता है, अब यहाँ पर ऐसा निकालेंगे, इसको कट शॉर्ट करेंगे तो क्या फॉर्मूला मिल जाएगा? दैट के मतलब radius of gyration will be equals to under root of I by area, I upon area. Unit इसका रहेगा एम एम में, सेंटीमीटर में या तो मीटर में। अब हम जो देखेंगे, अब हमने ये देख लिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होता है, ये चीज़ें हमने देख ली। अब हम देखेंगे parallel axis theorem. Parallel axis theorem, अब ये क्या कहता है पैरेलल एक्सिस थ्योरम? हम जाएँगे इसके डायग्राम में। डायग्राम में हमको क्या दिख रहा है? एक एरिया दिख रही है, उसका कुछ है क्या, कुछ मतलब लग रहा है कि सर्कल है? नहीं, मतलब वो अजीब सा स्ट्रक्चर है, हम उसको बता नहीं सकते कि उसका वो कौन सा शेप है, इर्रेगुलर शेप है, ठीक है, एक इर्रेगुलर शेप है और उसका हम एरिया डायरेक्टली निकाल नहीं सकते। अब हम ये मानेंगे कि वो जो इतना बड़ा सा गोल दिख रहा है सर्कल ग्रे कलर का, वो कोई भी एक इसकी एरिया है, है और वो एरिया में अंदर बहुत सारे बारीक बारीक कंपोनेंट्स होंगे, मैटर है ना, कोई भी एरिया के अंदर मैटर है, मास है, तो मास कहीं ना कहीं छोटे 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 से ही भरा होगा, है कि नहीं। अब जैसे समझो हमारी क्लासरूम है, हमारी क्लासरूम समझो एक एरिया हो गई, तो उसके अंदर क्या है, बहुत सारे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो उन्होंने ऑक्यूपाई किया है, मतलब उसको अगर पूरी एरिया निकालना है तो हम छोटे छोटे को भी अगर पूरा कैलकुलेट करेंगे तो हमको एरिया मिल जाएँगी। वैसे ही अब हम ये देखेंगे, पॉइंट दिख रहा है बीच में C G. What is C G? Centre of gravity. मतलब सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो पॉइंट है, हम ये मानते हैं कि ये पॉइंट पे वो फिगर की पूरी एरिया लाई करती है, पूरा जो एरिया है वो ये पॉइंट पे लाई करेगा, ठीक है, ये हम मानते हैं। एक्स एक्स हमको दिख रहा है, ये क्या है? एक्स एक्स कहीं ना कहीं एक एक्सिस है, ज-, ऐसी एक्सिस जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से पास होती है। अब ये एक्स एक्स एक्सिस दिख रही है हमको, लाइन दिख रही है, ये कहीं ना कहीं कहाँ से पास हो रही है? ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी से पास हो रही है। मतलब कहीं ना कहीं हम इसको क्या बोल सकते हैं कि ये सेंट्रोइडल एक्सिस है। This is known as centroidal axis, ठीक है। फिर नीचे हमको क्या दिख रहा है? रेफरेंस लाइन दिख रही है, ए बी। ए बी, अब ये जो ए बी लाइन है इसको हम क्या बोलेंगे? रेफरेंस लाइन। मतलब कुछ भी अब हम निकालेंगे तो ये लाइन को रेफरेंस में रख के निकालेंगे, ये लाइन को मतलब एक फिक्स मान रहे हैं, ये लाइन के रेफरेंस से ही हम आगे की चीज़ें निकालेंगे, ठीक है। हम्म, अब हम आगे का देखेंगे क्या बोलता है parallel axis theorem. It states that the moment of inertia of a plane section about any axis parallel to the centroidal axis is equal to the moment of inertia of the section about the centroidal axis plus the product of the area of the section and the square of the distance between the two axes. ये ऐसा बोलता है। अब इसका क्या मतलब है, क्या मतलब है इसका देखेंगे हम। इसका क्या मतलब होता है? इसका ये कहना है कि जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है एक प्लेन सेक्शन के लिए वो किसको इक्वल रहेगा? It will be equal to the moment of inertia of the section about the centroidal axis. जो ये लाइन दिख रही है एक्स एक्स और ए बी, इसके बीच का हमको क्या डिस्टेंस दिख रहा है? एच। मतलब कहीं ना कहीं देखो यहाँ पे नीचे लिखा है कि इनर्शिया अबाउट ए बी, मतलब जो लाइन एक्स एक्स अगर ए बी को पैरेलल है तो इसको हम क्या बोलेंगे? Parallel axis theorem. अगर ये थ्योरम का एक सिंपल, अ, मैं आपको बताती हूँ, अगर हिंदी में आपको समझाऊँ तो इसका ये मतलब है ऐसी लाइन जो रेफरेंस लाइन से पैरेलल हो, ऐसी सेंट्रोइडल एक्सिस, ऐसी सेंट्रोइडल एक्सिस, हाँ सेंट्रोइडल हमको भूलना नहीं है, सेंट्रोइडल एक्सिस मतलब एक्स एक्स, ऐसी सेंट्रोइडल एक्सिस जो रेफरेंस लाइन मतलब ए बी को पैरेलल हो, ऐसे को हम क्या बोलेंगे? पैरेलल एक्सिस बोलेंगे। ऐसी एक्सिस को हम क्या बोलेंगे? पैरेलल एक्सिस बोलेंगे। और जो इसकी वैल्यू निकलेंगी वो कैसे निकलेंगी?
I A B मतलब, मतलब इसका क्या मतलब हो जाएगा, moment of inertia at A B section will be equal to I of G. I of G मतलब क्या हो गया, moment of inertia of this part X S axis plus, plus क्या है, ए एच स्क्वायर। ए क्या यहाँ पे क्या हो जाएगा, A will be the area, ये पूरी एरिया हो गई जो हमको दिया है, इंटू एच स्क्वायर मतलब it is the vertical distance between the reference line and the section. ठीक है, ये इसको बोलेंगे पैरेलल एक्सिस थियरम। अब नेक्स्ट है theorem of perpendicular axis. Parallel axis देख लिया, अब हमको देखना है theorem of perpendicular axis. Now we will see what is perpendicular axis theorem. अब देखो हम क्या बोलेंगे, if I X X and I Y Y be the moments of inertia of a plane section about two perpendicular axes meeting at O. अब हमने बोला समझो कि ओ एक्स और ओ वाई कहीं ना कहीं क्या है, दो एक्सिस, एक्सिस है, मतलब I X X and I Y Y. I X X मतलब क्या हो गया, moment of inertia about X X X section, और आई वाई वाई क्या हो जाएगा, moment of inertia about Y Y section. ठीक है, अगर ये दो जो सेक्शंस है, ये जो दोनों प्लेन है, अब हमको पता है कि टू डी में, टू डी में क्या रहता है, सिर्फ दो सेक्शन, दो र-, रहते हैं एक्सिस, एक तो एक्स रहेंगी एक तो वाई रहेंगी। जेड काय में रहेंगी, थ्री डी में, थ्री डी में जेड रहती है। हम नॉर्मली ग्राफ भी हम काय में प्लॉट करते हैं, एक्स में और वाई में। तो हमने क्या बोला, अगर आई एक्स एक्स और आई वाई वाई क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है of plane section about two perpendicular axis, दो परपेंडिकुलर एक्सिस है और ये मीट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं मिल रहे हैं एक पॉइंट ओ पे, तो the moment of inertia I Z Z about, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो रहेंगी I Z Z वो क्या रहेंगी, that will be equals to I X X plus I Y Y. मतलब अगर हमको moment of inertia I Z Z की निकालना है तो ये क्या रहेंगी, दोनों का एडिशन रहेगा। समझा क्या बोला हमने इसमें, इसको फिर से मैं समझाती हूँ। इसमें हमने यही बोला है, अगर समझो दो एक्सिस, दो एक्सिस है, एक्स है और वाई है, ठीक है, ये दोनों पॉइंट पे मीट कर रही है, प्लेन है हमारा, प्लेन में दो एक्सिस, एक्सिस है, एक एक्स है और एक वाई है, दोनों एक पॉइंट ओ पे मीट कर रही है। और एक्स का हमने बोल दिया कि moment of inertia X direction में आई एक्स एक्स है और वाई में आई वाई वाई है, तो अगर हमको I Z Z चाहिए, मतलब थर्ड मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए एक्सिस, जेड एक्सिस के लिए, तो वो किसको इक्वल रहेगा, it will be the addition of I X X, मतलब moment of inertia about X section plus moment of inertia about Y section. Okay, अब जो है टर्म वो कौन सा है? Polar moment of inertia, that is I P. What is polar moment of inertia? If I X X and I Y Y, मतलब डिटेल में मैं बोलूँगी, if moment of inertia about X X section and moment of inertia about Y Y section are the moment of inertia of plane section about the two mutually perpendicular axis. अगर आई एक्स एक्स और आई वाई वाई ये दोनों क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है दो परपेंडिकुलर एक्सिस के, तो then the moment of inertia मतलब I Z Z about the third axis Z Z perpendicular to the plane and passing through the intersection of X X and Y Y is known as polar moment of inertia. तो इसको क्या बोलते हैं? Polar moment of inertia. ये कैसे है ना ब-, बच्चों कि ये डेफिनेशंस है, इसको तो मैं आपको इजीली हिंदी के लैंग्वेज में समझा भी रही हूँ, but still you will have to remember the technical terms. आपको टेक्निकली उसको क्या बोलते हैं उसके डेफिनेशन भी आपको याद रखना होगा। मैं ये नहीं बोलती हूँ कि आप रट्टा मारो, नहीं, आपको समझनी भी है चीज़ें और आपको याद भी करनी है, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा, it will be equals to the summation of I X X plus I Y Y, ठीक है। Now these are the basic formula for some general plane. General plane, plane मतलब it is a two D structure, जिसको हम प्लेन मतलब जिसको हम पेपर पे बना सकते हैं। हम टू डी को पेपर में इजीली बना सकते हैं ना, थ्री डी डिफिकल्ट है, हम टू डी बना सकते हैं, आराम से नीचे ड्रॉ कर सकते हैं। थ्री डी के लिए कहीं ना कहीं हमको एक अलग सेक्शन चाहिए, ठीक है। अब हम टू डी सेक्शंस का देखेंगे, मतलब एक प्लेन है, जैसे रेक्टेंगल हो गया, मास नहीं भरा है उसमें, सिर्फ हम उसकी हाइट देख रहे हैं, लेंथ देख रहे हैं, ब्रेथ देख रहे हैं, दैट्स इट, ओके। अब हमको यहाँ पर दिख रहा है शेप, ऐसा अलग-अलग शेप दिया है, जैसे रेक्टेंगल दिया है, हॉलो रेक्टेंगल दिया है, ट्रायंगल दिया है, सर्कल दिया है। अब इनके हमको क्या निकालना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। तो कैसे निकलेंगे, हमको ये सब क्यों काम आ रहा है, आगे न्यूमेरिकल्स में काम आएँगे। हमको बोलेंगे क्वेश्चन में कि find the moment of inertia of rectangle, find moment of inertia of circle, उसमें हम ये सब निकालेंगे। अब हम इसमें देखेंगे रेक्टेंगल का, ठीक है। रेक्टेंगल को देखो, दिख रहा है, उसको दो स-, सेक्शंस में काटा है, एक तो एक्स में दो एक्सिस है, एक तो एक्स है, एक तो वाई है, तो कहीं ना कहीं एक्सिस है, centroidal axis X X, centroid हम एकदम दोनों का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है बीच का, वो प्लस के बीच का, उसको हम क्या बोलेंगे, सेंट्रॉयड बोलेंगे, ठीक है। एक्स एक्स के अराउंड और वाई वाई के अराउंड। अब हम देखेंगे moment of inertia X X के अराउंड, मतलब एक्स एक्स के अराउंड अगर हमको moment of inertia X section के लिए निकालना है तो फॉर्मूला करेंगे B D cube by twelve. I Y Y के लिए क्या रहेगा, D B cube by twelve. अब हमको निकालना है सेक्शन ए बी के लिए। अब ए बी के लिए निकालना है मतलब बेस में निकालना है, तो क्या करेंगे, दोनों को हम डिवाइड कर देंगे, दोनों का डिवाइड कर देंगे तो कैसा आएगा, B D cube by three. ये सब आपको लर्न करना पड़ेगा, ये समझ, समझो तो सही, बट ये जो पूरा चार्ट है ये आपको लर्न करना पड़ेगा क्योंकि ये आपको इन फ्यूचर बहुत काम आने वाले हैं। ये सारे जो फॉर्मूले दिख रहे हैं ये आपको बहुत काम आने वाले हैं। ओके, और आगे जब हम अभी देखेंगे इंटरैक्टिव क्लास में तो हम इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे कि इसको यूज़ कैसे करना है। अभी आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आगे जब मैं अभी कल इंटरैक्टिव क्लास लूँगी तो आपको समझ में आएगा कि हम इसको यूज़ कैसे करेंगे। ओके, अभी हमको हॉलो सर्कल का भी दिया है, सेमी सर्कल का भी दिया है और क्वार्टर ऑफ सर्कल का भी दिया है। Moment of inertia of composite figures, sum of moment of inertia of all simple figures about the axis referred. Now we will see the key points that we have seen in this session. हमने क्या क्या देखा? Define moment of inertia, radius of gyration, section modulus, parallel axis theorem, perpendicular axis theorem, moment of inertia of general plane, ये सब हमने देखा है। ठीक है, thank you. Now I am uploading this and ये टॉपिक का मैं क्या करूँगी, इंटरेक्टिव क्लास कर लूँगी। Okay, okay, thank you and take care.